हेलो namaskar Kisan bhaiyon, swagat hai aapka hamare channel Kisan Dairy Farm mein. Kisan bhaiyon, is video में बात करेंगे narma kapas की तेज़ी मंदी और नरमा के भाव में कितनी मंदी आई है, दो दिन में कितनी तेज़ी, ये सब इस video में बताएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो Kisan bhaiyon बता दें कि काफ़ी Kisan bhaiyon के कमेंट भी आ रहे हैं कि भाई बताओ नरमा के भाव बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, कब तक बढ़ सकते हैं, किस प्रकार बढ़ेंगे। तो हम आपको बता दें कि देखिए आगे का किसी को पता नहीं होता, लेकिन जो मतलब इस व्यवसाय से जुड़े लोग हैं और मतलब जो व्यापारी लोग हैं या फिर किसान भी ऐसे मतलब होते हैं जिनको नॉलेज होती है आगे के भाव की, और जो कम्युनिटी से जुड़े हैं, एम सिक्स कॉटन वायदा बाज़ार से जुड़े हैं, कुछ लोगों से जैसे उनकी बातों से उनकी बातें देखते हैं, सुनते हैं या किसी से एक आधे से बातचीत करते हैं तो ये पता चलता है कि अभी भाव देखिए जैसे एम सिक्स कॉटन वायदा बाज़ार के अभी भाव डाउन आए हैं तीन चार दिन में, मतलब दो हज़ार के आसपास गिरे हैं भाव, पंद्रह से दो हज़ार के पास कॉटन के एम सिक्स वायदा बाज़ार में। तो उसी हिसाब से देखिए पूछते हैं कि भाव बढ़ेगा या नहीं, तो भाव जैसे ही एम सिक्स कॉटन वायदा बाज़ार में भाव बढ़ेगा, डिमांड इंटरनेशनल स्तर पे होगी या घरेलू बाज़ार में होगी। पहले तो इंटरनेशनल स्तर पर अगर डिमांड बढ़ती है तो ठीक ठाक तेज़ी देखने को मिलेगी, इंडिया निर्यात करता है तो किसी दूसरे देश में और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट को इंडिया को मिलता है तो भाव देखिए बढ़ेगा, वरना भाव नहीं बढ़ेगा। और एक मेन कारण है, अगर जो Kisan भाई ये पूछ रहा है कि नरमा का भाव बढ़ेगा या नहीं, तो देखिए बढ़ेगा तो जिसकी क्वालिटी कमज़ोर है, जो गुलाबी सुंडी के कारण ख़राब हो गई है, उसका तो भाव में ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल, नहीं मिल पाएगी। लेकिन जो अच्छी क्वालिटी की नरमा है, शायद अगर भाव बढ़े तो उसमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। और हाँ, जो लो क्वालिटी के वो थोड़ी बहुत ऊपर बिक सकती है, फिर जैसे जो अभी पाँच बिक रही है तो वो छः बिक जाए, इतना ही फ़र्क पड़ पाएगा। तो आगे अगर हम बात करें इसकी तेज़ी की, तो तेज़ी निर्यात पे डिपेंड करती है और इसकी डिमांड पे। डिमांड जैसे बढ़ता है, इंडिया की कॉटन की मांग होगी, अगर इंडिया को दूसरे देश में निर्यात करेगा कहीं पे, या फिर घरेलू बाज़ार की बात करें तो घरेलू बाज़ार में जिस हिसाब से डिमांड बढ़ेगी तो भाव में तेज़ी देखने को मिल सकती है। फ़िलहाल तेज़ी नहीं है क्योंकि मंडियों में भी किसान भारी मात्रा में, जो बड़ी मंडियां हैं हरियाणा राजस्थान की या गुजरात की हो गई, महाराष्ट्र की हो गई, काफ़ी संख्या में किसान लेके पहुंच रहे हैं क्योंकि उन्होंने काफ़ी वेट कर लिया है। नरमा का भाव फिर भी नहीं बढ़ा है। इसके साथ अगर हम बात करें कि Kisan bhaiyon के सवाल रहते हैं कि नरमा का भाव क्या बढ़ेगा या नहीं, ये बता दो। तो फिलहाल देखिए भाव में अभी तेज़ी बढ़ती नज़र नहीं आ रही है, लेकिन जो तेज़ी हम सोच रहे थे कि पंद्रह जनवरी के बाद बढ़ेगी वो और डाउन आ गई है, क्योंकि एक जनवरी से और पंद्रह जनवरी तक भाव ठीक ठाक ही बने थे दो हज़ार तेईस के मुकाबले, लेकिन भाव फिर से अचानक पंद्रह जनवरी के बाद में अभी एक दो दिन से डाउन की तरफ है और काफ़ी डाउन है, जो ऊपर का सिरा था वो नीचे आ गया है। तो इसी के साथ में अगर narma kapas के आज के ताज़ा मंडी भाव हैं जो लाइव बोली की उनकी बात करें तो आदमपुर मंडी में आज छः हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये, छः हज़ार सात सौ के रुपये के आसपास रहा।
और नीचे के भाव की बात करें तो नीचे के भाव यहाँ पे साढ़े चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये बिल्कुल लो क्वालिटी का भाव रहा और तकरीबन नरमाएँ छः हज़ार और छः हज़ार सौ दो सौ के आसपास में बिकी हैं। आगे बात करें भिवानी मंडी की तो यहाँ पे छः हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये से लेके छः हज़ार चार सौ पचास रुपये टॉप क्वालिटी का भाव रहा किसान भाइयों। देसी कपास के भाव यहाँ पे छः हज़ार पाँच सौ छः सौ से लेके सात हज़ार दो सौ ढाई सौ रुपये तक चल रहे हैं। और चरखी दादरी में छः हज़ार छः सौ बीस रुपये तक के भाव देखने को मिले किसान भाइयों। यहीं बरवाड़ा मंडी में छः हज़ार छः सौ से सात सौ के ही भाव रहे किसान भाइयों, टॉप क्वालिटी के भाव हैं ये। और आगे अगर बात करें सिरसा की तो छः हज़ार सात सौ से आठ सौ सत्तर रुपये तक टॉप क्वालिटी का भाव, एक आधी चुनिंदा आठ सौ के आसपास बिक बिकी है। जैसे मतलब ये नीचे के भाव ही रहे, तकरीबन नरमाएँ छः हज़ार तीन सौ चार सौ के आसपास बिकी हैं। हिसार में नरमे का भाव किसान भाइयों छः हज़ार चार सौ से छः सौ रुपये के भाव रहे। ऐलानाबाद मंडी में छः हज़ार सात सौ चालीस रुपये के भाव। फतेहाबाद मंडी की अगर बात करें तो छः हज़ार पाँच सौ से लेकर छः हज़ार छः सौ पचास रुपये तक के भाव रहे। हनुमानगढ़ मंडी में नरमे का भाव छः हज़ार तीन सौ से छः हज़ार छः सौ के आसपास में टॉप क्वालिटी का सिरा रहा, लेकिन नीचे के भाव काफ़ी कमज़ोर तक चल रहे हैं। गंगानगर में नरमे का भाव किसान भाइयों छः हज़ार से लेके छः हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये के रहे। तो किसान भाइयों ये थे आज के ताज़ा मंडी भाव। धन्यवाद।